हेलो बच्चों, nav bharti परिवार में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे क्लास 11 कक्षा 11 का विषय Political Science, राजनीति विज्ञान। और राजनीति विज्ञान की जो आपकी पुस्तक है खंड ए, राजनीति विज्ञान के मूल आधार की इकाई दो का अध्याय पाँच, जिसका नाम है राज्य का भारतीय उदारवादी एवं मार्क्सवादी दृष्टिकोण। बच्चों, इस अध्याय के कुछ टॉपिक्स हम पार्ट वन में पढ़ चुके हैं और कुछ जो हमारे टॉपिक्स बच गए हैं वो हम पार्ट टू में पढ़ रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा अध्याय राज्य का भारतीय उदारवादी एवं मार्क्सवादी दृष्टिकोण। बच्चों, राज्य का भारतीय और उदारवादी दृष्टिकोण हम पढ़ चुके हैं पार्ट वन में। अब हम देखते हैं उदारवाद की आलोचना। उदारवाद में बहुत सारी विशेषताएं भी हैं, अच्छाई भी, अच्छाइयाँ भी हैं, लेकिन कुछ उदारवाद की आलोचना एवं कुछ कमियां हैं जो हम देखते हैं। उदारवाद के विरुद्ध कही जाने वाली बातों को निम्नानुसार समझा जा सकता है। पहली है, राज्य एक आवश्यक बुराई नहीं है, यानी कि उदारवादी राज्य को आवश्यक बुराई मानते हैं। यानी उदारवादी क्या मानते हैं? राज्य को एक आवश्यक बुराई मानते हैं, किंतु यह धारणा भ्रामक है। राज्य का निर्माण मानव जीवन की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए हुआ है। उसका आदर्श मानव कल्याण में वृद्धि करना है। राज्य के बिना एक सभ्य और सुसंस्कृत समाज की कल्पना नहीं की जा सकती। यानी राज्य के बिना, राज्य के, राज्य के बिना क्या नहीं किया जा सकता? एक सभ्य यानी कि एक अच्छे और सुसंस्कृत समाज की कल्पना भी नहीं की जा सकती। दूसरा है, राज्य स्वतंत्रता को नष्ट नहीं करता। उदारवादियों की यह धारणा भी अनुचित है, यानी कि यह उचित नहीं है कि राज्य के कार्य क्षेत्र में किया गया विस्तार व्यक्ति की स्वतंत्रता को नष्ट करने वाला होगा, जबकि वास्तविकता यह है कि राज्य द्वारा बनाए गए कानूनों से व्यक्ति की स्वतंत्रता की रक्षा होती है, न कि उनका हनन होता है। खुली प्रतियोगिता दुर्बल वर्ग के लिए हानिप्रद, और कुछ उदारवादी खुली प्रतियोगिता में विश्वास करते हैं, यानी कि वे खुली प्रतियोगिता को अच्छा मानते हैं तथा बलशाली ही जीवित रहे के सिद्धांत का समर्थन करते हैं। यानी उदारवादी के उदारवादी क्या करते हैं? खुली प्रतियोगिता में विश्वास रखते हैं, उसे अच्छा मानते हैं और बलशाली ही जीवित रहे, यानी बलशाली बलशाली का ही आधिपत्य रहे का सिद्धांत का वह समर्थन करते हैं। ये स्थिति समाज के निर्बल वर्गों के के लिए हानिकारक होगी। साथ ही आर्थिक क्षेत्र में भी खुली प्रतियोगिता सामाजिक दृष्टि से लाभदायक नहीं है। पूंजीवादी वर्ग का दर्शन। उदारवाद पूंजीवादी वर्ग का दर्शन है। ये पूंजीवादी व्यवस्था को बनाए रखना चाहता है। यह राज्य को आर्थिक मामलों में हस्तक्षेप का अधिकार भी केवल पूंजीवादी अर्थव्यवस्था को बचाने के लिए देता है।
आगे है सामाजिक परिवर्तन का गलत सिद्धांत। उदारवाद की मान्यता है कि क्रमिक विकास द्वारा सामाजिक परिवर्तन लाना संभव है, जबकि वास्तविकता यह है कि वर्ग विभाजित समाज में परिवर्तन परिवर्तन वर्ग संघर्ष तथा क्रांति द्वारा ही होता है। यानी कि संग मतलब परिवर्तन कैसे होता है, बदलाव कैसे होता है, वर्ग संघर्ष तथा क्रांति के द्वारा ही होता है। साथ ही उदारवाद आर्थिक सुधारों के द्वारा आर्थिक समानता स्थापित किया जाना संभव मानता है, जबकि बिना निजी संपत्ति को समाप्त किए आर्थिक समानता संभव नहीं है। अब हम देखेंगे कि उदारवाद का क्या योगदान है। उदारवाद का प्रभाव जीवन के निम्नलिखित क्षेत्रों में देखा जा सकता है। तो उदारवाद का जो प्रभाव है वो कौन कौन से क्षेत्र में देखा जा सकता है वो हम देखेंगे। पहला है सामाजिक व धार्मिक क्षेत्र में देखा जा सकता है, यानी कि समाज में और समाज में जो व्याप्त जो धर्म है उन क्षेत्रों में भी देखा जा सकता है। सामाजिक व धार्मिक क्षेत्र में उदारवाद ने धार्मिक स्वतंत्रता व सहिष्णुता पर बल दिया, जिस जिससे रोम के पोप की राजनीतिक शक्ति समाप्त हुई। चर्च व राज्य को अवांछनीय गठबंधन समाप्त हुआ तथा व्यक्ति धार्मिक रूप से स्वतंत्र हुआ। दूसरा है आर्थिक क्षेत्र पर इसका प्रभाव है। आर्थिक क्षेत्र में उदारवाद ने राजकीय हस्तक्षेप पर आधारित मुक्त व्यापार नीति पर बल दिया, जिसके फलस्वरूप दूर दूर के क्षेत्रों में दूर दूर के देशों में व्यापारिक संबंध स्थापित हुए और विश्व बाजार का निर्माण हुआ। यानी कि क्या हुआ आर्थिक क्षेत्र में, इसका प्रभाव कैसे रहा कि आर्थिक क्षेत्र में उदारवाद ने क्या किया, राजकीय हस्तक्षेप पर आधारित मुक्त व्यापार नीति पर बल दिया, और जिससे क्या हुआ, जो दूर दूर में जो देश थे बहुत दूर दूर उनके बीच में जो व्यापार है वो संभव हो पाया और उनके बीच में क्या हुआ, संबंध स्थापित हुए हैं और विश्व बाजार का निर्माण हुआ है। यानी कि विश्व में जितने भी देश है वो एक दूसरे को अपनी वस्तुएं बेच सकते हैं और उनसे खरीद भी सकते हैं। तीसरा है राजनीतिक क्षेत्र। उदारवाद का राजनीतिक क्षेत्र पर क्या प्रभाव रहा है? राजनीति के क्षेत्र में उदारवाद ने स्वतंत्रता व समानता पर आधारित लोकतंत्रीय शासन प्रणाली का समर्थन किया, जिससे स्वतंत्रतात्मक व्यवस्थाओं का अंत होकर अंत होकर वह वहां पर स्थापित हुआ है। राजनीतिक क्षेत्र में क्या हुआ है, छह मतलब उदारवाद ने क्या किया, स्वतंत्रता व समान समानता पर, स्वतंत्रता यानी कि फ्रीडम और समानता यानी कि उन पर उनसे समानता किस काले या मतलब रंग के आधार पर, धर्म के आधार पर, वर्ग पर आधारित जो भेदभाव है उनकी शासनीय प्रणाली का उसमें क्या किया, उसने समर्थन किया, जिससे क्या हुआ है, राजतंत्र राजतंत्रात्मक व्यवस्थाओं का अंत हुआ है।
अब हम देखेंगे राज्य का मार्क्सवादी दृष्टिकोण। हम दो दृष्टिकोण बच्चों देखते, देख चुके हैं, पहला भारतीय और दूसरा उदारवादी। अब हम देखेंगे राज्य का मार्क्सवादी दृष्टिकोण। मार्क्स प्रथम समाजवादी लेखक है जिसके कार्य को वैज्ञानिक कहा जा सकता है। यानी मार्क्स के जो कार्य हैं, उन्होंने जो कार्य किए हैं उसको वैज्ञानिक कहा जा सकता है। उसने अपने वांछित समाज का चित्रण ही नहीं किया है, वरन वह उन स्थितियों का भी विस्तृत वर्णन करता है। यानी कि वह उन, उनकी भी मतलब उन स्थितियों की विस्तृत यानी कि बहुत ही व्यापक वर्णन करता है, जिसके माध्यम से इन लक्ष्यों को प्राप्त किया जा सकता है। सी ई एम जोड़। अब हम देखेंगे कि कार्ल मार्क्स एवं फ्रेडरिक एंगेल्स तथा उनके अनुयायियों Lenin, Rosa Luxemburg, Mao Tse Tung, Antonio Gramsci आदि के संपूर्ण चिंतन को मार्क्सवाद कहा जाता है। यानी इन सभी जो विचारक हैं उनके चिंतन को क्या कहा जाता है? मार्क्सवाद कहा जाता है। मार्क्स एक समाजवादी विचारक है। उसने वैचारिक आधार पर सामाजिक समाजवादी विचारधारा का प्रतिपादन किया है और समाजवादी समाज की स्थापना के लिए क्रांति की अनिवार्यता पर बल दिया है। मार्क्सवाद को वैज्ञानिक समाजवाद भी कहा जाता है। मार्क्स ने अपने पूर्ववर्ती चर्चवादी विचारकों, आदर्शवादियों एवं व्यक्तिवादियों की राज्य संबंधी अवधारणा को खंडन किया है। मार्क्स ने राज्य को अपनी प्रकृति से वर, एक वर्गीय संस्था माना है। यानी राज्य को अपनी प्रकृति यानी अपने ही राज्य को अपने नेचर से क्या माना है उन्होंने? राज्य को नेचर से ही क्या माना है? वर्गीय संस्था बताया है और माना है। उसका मत है कि राज्य एक कृत्रिम संस्था है जिसका निर्माण शोषक वर्ग ने अपने हितों की रक्षा के लिए किया है। यानी कि काल यानी कि मार्क्स क्या मानते हैं कि राज्य एक कृत्रिम संस्था है जिसका निर्माण शोषक वर्ग ने किया है। शोषक वर्ग कौन सा होता है? जो निर्बल व्यक्तियों का शोषण करता है उसे शोषक वर्ग कहते हैं। तो उसका निर्माण किसने किया है? शोषक वर्ग ने अपने हितों की रक्षा के लिए किया है। और शोषक वर्ग के हाथों में शोषित वर्ग के दमन एवं उत्पीड़न उत्पीड़न का साधन क्या है? राज्य है। मार्क्स के राज्य संबंधी विचारों को निम्नानुसार समझा जा सकता है। राज्य की उत्पत्ति के आधार पर समझा जा सकता है, राज्य की प्रकृति यानी राज्य के नेचर के आधार पर, राज्य का उद्देश्य यानी कि राज्य के उद्देश्य क्या है, राज्य के एम क्या है, उसके आधार पर भी समझा जा सकता है। समाज की अवस्था अनुसार राज्य की व्यवस्था के, के अनुसार भी समझा जा सकता है। राज्यविहीन समाज का उदय, राज्य के अवसान का मार्क्सवादी सिद्धांत, इनके सहायता से हम इसे समझ सकते हैं।
अब हम देखेंगे राज्य के अवसान का मार्क्सवादी सिद्धांत। तो राज्य के अवसान का मार्क्सवादी सिद्धांत क्या है, ये हम देखेंगे। तो मार्क्स का विचार है कि समाजवादी समाज में उन भौतिक परिस्थितियों का जन्म होगा जिनके कारण राज्य की आवश्यकता नहीं होगी। यानी मार्क्स का ये विचार है कि समाजवादी समाज में उन भौतिक ऐसी परिस्थितियों का जन्म होगा जिनके कारण क्या होगा, राज्य की आवश्यकता ही नहीं रहेगी और वह क्रमशः मुरझाकर नष्ट हो जाएगी। यानी आने वाले समय कैसा होगा, आने वाली परिस्थितियां कैसी होगी, मार्क्स के अनुसार उनका ये विचार है कि इस कैसी होगी परिस्थितियां कि राज्य उसकी आवश्यकता ही नहीं रहेगी और राज्य है जो राज्य है वो मुरझाकर नष्ट हो जाएगा और समाजवादी समाज की जगह साम्यवादी समाज की स्थापना हो जाएगी। मार्क्स के अनुसार समाजवादी समाज में राज्य के क्रमशः क्षीण होकर नष्ट हो जाने के कारण निम्नानुसार है। और मार्क्स कहते हैं कि वो नष्ट हो जाएगी, लेकिन किन किन कारणों से नष्ट होगी वो हम देखते हैं। तो मार्क्स के अनुसार राज्य का उदय निजी संपत्ति के रक्षक के रूप में हुआ है। यानी राज्य का उदय कैसे हुआ है, निजी संपत्ति यानी कि जो प्राइवेट जो जो असेट्स होती है उनके रक्षण के रक्षक के रूप में हुआ है। किंतु समाजवादी समाज में निजी संपत्ति की संस्था का अंत कर दिया जाएगा। और समाजवाद में क्या होता है, समाजवादी विचारधारा क्या विचारधारा क्या कहती है कि इसमें प्राइवेट जो निजी संपत्ति है उसका अंत कर दिया जाएगा। तो वो कहते हैं, मार्क्स कहते हैं कि राज्य का उदय निजी संपत्ति के रक्षक के रूप में हुआ है, लेकिन जब समाजवादी समाज में हो जाएगा, जब समाज साम्यवादी समाज की स्थापना हो जाएगी तो क्या होगा, समाजवादी समाज में निजी संपत्ति की संस्था का अंत कर दिया जाएगा। अतः राज्य के अस्तित्व का मूल आधार ही नष्ट हो जाएगा और तब राज्य के विलुप्त होने की प्रक्रिया का प्रारंभ होगा। दूसरा है, मार्क्स के अनुसार राज्य एक वर्गीय संस्था है। यह शोषक वर्ग के हाथ में शोषित वर्ग के उत्पीड़न का साधन है। यानी मार्क्स मानते हैं कि राज्य जो है उसके आधार पर शोषक वर्ग है वो शोषित वर्ग के उत्पीड़न को उत्पीड़न का साधन है। यानी राज्य की सहायता से जो जो बलवान वर्ग है वो निर्बल वर्ग के साथ अन्याय करता है, उसके साथ उसका शोषण करता है। किंतु समाजवादी समाज में शोषक वर्ग पूंजीपति का अंत हो जाएगा और समाज में एक ही वर्ग श्रमिक वर्ग रह जाएगा, अतः वर्ग संघर्ष का भी अंत हो जाएगा। इस स्थिति में राज्य की आवश्यकता नहीं रहेगी और तब राज्य के अंत की प्रक्रिया का प्रारंभ होगा। मार्क्स का मत है कि समाजवादी समाज में ऐसी न्यायपूर्ण व शोषण रहित परिस्थितियां होंगी कि व्यक्ति को अपराध करने की आवश्यकता ही नहीं होगी। अतः क्रमशः ऐसी परिस्थितियां भी बनेगी कि समाज में शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए भी राज्य की आवश्यकता नहीं होगी। यानी मार्क्स का ये मत है, मार्क्स ये कहते हैं कि समाजवादी समाज में क्या होगा, समाज में ऐसी न्यायपूर्ण एवं शोषण रहित परिस्थितियां होगी, ऐसी सिचुएशंस होगी कि व्यक्ति को कोई क्राइम करने की, कोई अपराध करने की आवश्यकता ही नहीं होगी, जिससे क्या होगा कि ऐसी परिस्थितियां बनेगी कि समाज में शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए भी राज्य की आवश्यकता नहीं होगी।
आगे देखते हैं, मार्क्स के अनुसार उपयुक्त उपयुक्त कारणों से समाजवादी समाज में राज्य क्रमशः क्षीण होने लगेगा, यानी नष्ट होने लगेगा और अंत में उसका अवसान हो जाएगा और अंत में वह खत्म हो जाएगा, पूरी तरह नष्ट हो जाएगा। इस प्रकार साम्यवादी समाज की स्थापना होगी, जो कि राज्य विहीन व वर्ग विहीन समाज होगा। अब हम देखेंगे मार्क्स के राज्य सिद्धांत की आलोचना। तो उसकी कुछ विशेषताओं के साथ साथ इसकी कुछ कमियां भी है और इसकी कुछ आलोचनाएं भी हैं जो हम देखेंगे। मार्क्स के राज्य संबंधी सिद्धांत की निम्नलिखित आधारों पर आलोचना की गई है। राज्य वर्गीय संस्था नहीं है, यानी कि मार्क्स राज्य की वर्गीय उत्पत्ति के वर्गीय सिद्धांत का समर्थक है और बताता है कि राज्य की उत्पत्ति वर्ग संघर्ष से हुई है। वर्ग संघर्ष क्या होता है? जब दो वर्ग आपस में झगड़ा करते हैं या लड़ाई झगड़ा करते हैं तो उसे क्या कहते हैं? वर्ग संघर्ष करते हैं। और मतलब है, मतलब वर्ग संघर्ष मतलब दो वर्ग, मतलब जो भी वर्ग है वो एक दूसरे वर्ग को मारने पर उतारू हो या उसे नष्ट करने पर उतारू हो तो वो क्या कहलाता है? वर्ग संघर्ष कहलाता है। यह एक वर्ग या अनेक वर्गों में भी हो सकता है। और यह शोषक वर्ग के हितों की रक्षा करने वाली संस्था है, किंतु यह सत्य नहीं है, यानी कि यह सच नहीं है। राज्य तो व्यक्ति सेवा और कल्याण करने वाला संगठन है, यानी राज्य क्या है? व्यक्ति की सेवा करने वाला और कल्याण करने वाला संगठन है। राज्य रूपी संस्था का उदय मनुष्य के हित, हितों की रक्षा हेतु हुआ है, यानी राज्य रूपी जो संस्था है उसका उदय क्यों हुआ है? मनुष्य के हितों की रक्षा करने के लिए हुआ है, किसी वर्ग विशेष के हितों की रक्षा करने के लिए नहीं। और किसी वर्ग यानी कि जो विशेष वर्ग है या जो बलवान वर्ग है, बुजुर्ग वर्ग है, उनकी रक्षा के हित के लिए यह नहीं हुआ है, या मनुष्य के हितों की रक्षा करने के लिए इसका उदय हुआ है। दूसरा है, राज्य एक कल्याणकारी संस्था है। मार्क्स ने राज्य को शोषक वर्ग के हाथों में शोषित वर्ग के उत्पीड़न, दमन और शोषण की संस्था माना है। समाज में केवल आर्थिक वर्ग ही नहीं होते हैं, बल्कि अनेक धार्मिक वर्ग, सांस्कृतिक, नस्ली तथा भाषाई वर्ग भी होते हैं। राज्य का कार्य इन सभी वर्गों के सामान्य हितों की रक्षा व वृद्धि करना है। तीसरा है पूंजीवादी राज्य संबंधी गलत धारणा। वर्तमान समय में पूंजीवादी राज्य के विकास ने इससे संबंधित मार्क्स की धारणा को गलत सिद्ध कर दिया है। मार्क्स ने पूंजीवादी राज्य को श्रमिकों की क्रूर शोषण का साधन बताया है, यानी पूंजीवादी राज्य को क्या बताया? श्रमिकों के साथ क्रूर यानी कि बहुत ही ज्यादा अन्यायपूर्ण शोषण का साधन बताया था। किंतु वर्तमान काल में पूंजीवाद राज्य ने श्रमिकों के कल्याण का दायित्व स्वीकार कर लिया है। मार्क्स का मत है कि पूंजीवादी राज्य का पतन सुनिश्चित है, किंतु आधुनिक काल में आधुनिक काल में पूंजीवादी राज्य पहले ही पहले की तुलना में अधिक शक्तिशाली व प्रभावशाली है।
पांचवा है, राज्यविहीन समाज की स्थापना संभव नहीं है, यानी कि राज्यविहीन यानी राज्य के बिना, राज्य के बिना समाज की स्थापना संभव नहीं है। मार्क्स की राज्यविहीन सम, समाज की स्थापना की धारणा एक कल्पना मात्र है, यानी कि बस ये एक इमेजिन है, कल्पना है जो कि साकार नहीं हो सकती। रूस की क्रांति को अट्ठानवे वर्ष अट्ठानवे वर्ष बीत चुके हैं, यानी कि 98 इयर्स बीत चुके हैं, खत्म हो चुके हैं, किंतु राज्य का अभी तक लोप नहीं हुआ है, यानी कि अभी तक राज्य खत्म नहीं हुआ है, राज्य का क्षण, राज्य का मतलब नष्ट नहीं हुआ है, राज्य का अस्तित्व अभी खत्म नहीं हुआ है। और सोवियत संघ के विघटन के बाद वहां साम्यवादी साम्यवाद को भी दफना दिया गया। मार्क्स ने राज्य की उत्पत्ति का जो वर्गीय सिद्धांत प्रस्तुत किया है वो एक पक्षी है, यानी कि वह सिर्फ एक पक्ष के लिए है या एक पक्ष में सोचता है। मार्क्स राज्य को वर्ग शोषण को प्रोत्साहित करने वाली संस्था मानता है, यानी मार्क्स क्या मानते हैं, राज्य को वर्गों का शोषण करने वाली संस्था मानते हैं, जबकि राज्य का उद्देश्य लोक कल्याण है, यानी कि सभी का कल्याण करना है। राज्य सभी नागरिकों के हितों का ध्यान रखता है कि किसी वर्ग के हितों का नहीं, यानी राज्य क्या करता है, सब नागरिकों के सभी के सभी के नागरिकों सभी नागरिकों के हितों का ध्यान रखता है, बल्कि किसी एक वर्ग का नहीं, यानी कि किसी पैसे वाले वर्ग का या कि बुजुर्ग वर्ग का नहीं, बल्कि राज्य सभी के सभी नागरिकों के हितों का ध्यान रखता है। तो बच्चों, आज हमने हमारा अध्याय राज्य का भारतीय उदारवादी एवं मार्क्स मार्क्सवादी दृष्टिकोण कंप्लीट कर लिया है। अगली वीडियो में मिलते हैं बच्चों अगले चैप्टर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।